अब इंडिविजुअल स्टॉक्स क्या हाईलाइट करूँ? फ्राइडे तो ऐसा दिन था जो सबके सब ठंडे पड़ गए थे। आज लेकिन kotak के नंबर्स पे रिएक्ट कर रहे होंगे और साथ साथ आजकल जलवे बैंकेक्स के भी, एक्सपायरी का दिन उसकी भी। क्या करें बैंक्स में?
देखिए Bank Nifty काफ़ी वॉलेटाइल है और Bank Nifty पर मेरी अप्रोच ये रही है कि आपको दिन चुनने होते हैं। लाइक पिछले कुछ दिनों से Bank Nifty में ट्रेड नहीं बन रही है, ठीक है, तो Bank Nifty को कुछ टाइम के लिए छोड़ दें, इंडिविजुअल स्टॉक्स पर ट्रिगर पर फोकस करें। आज का बड़ा ट्रिगर क्या है कि नंबर्स के बाद kotak कैसे चलेगा और कितना सपोर्ट करेगा वो Bank Nifty को। बड़ा गैप अप तो होगा kotak में, देखिए, ठीक है, और हो सकता है एक बार के लिए kotak 1600 से 1650 की तरफ भी चल पड़े, ये पॉसिबल है। वहाँ पर टेस्ट होगा kotak का, जो प्रीवियस सपोर्ट था वो रेजिस्टेंस बन जाता है नॉर्मली। तो kotak टिकेगा या नहीं बड़े गैप अप के बाद, ये बड़ा सवाल है, क्योंकि अगर वो टिका तो बड़ी शॉर्ट कवरिंग होगी, नहीं टिका तो फिर दिक्कत आएगी। Bank Nifty के लेवल्स डिस्कस करते हैं। 49607 फ्राइडे का हाई और 49975 ऑल टाइम हाई। अच्छा, Bank Nifty में हम कोई पोजीशन कैरी कर नहीं रहे हैं तो इसके लिए हम कुछ व्यूज़ पे देंगे नहीं कि करना क्या पोजीशंस पर, क्योंकि मेरा व्यू पिछले 3-4 दिन से Bank Nifty पर यह रहा है कि आप इंडिविजुअल स्टॉक्स पर फोकस करें, इंडेक्स पर कोई ट्रेड ना लें। सपोर्ट कहाँ पर है? पहला सपोर्ट 48923 फ्राइडे का क्लोज और बड़ा सपोर्ट 48659 फ्राइडे का लो। स्क्रीन देखकर, kotak Mahindra Bank की चाल देखकर पहले 15-20 मिनट के बाद एक व्यू बनाएंगे Bank Nifty पर। अभी Bank Nifty पर कोई व्यू नहीं लेके चलेंगे।
ठीक बात। ये है निफ्टी, निफ्टी बैंक का आज का अप्रोच। CNBC Awaaz के पैनल को भी दिखाते रहिएगा, बीच बीच में सब जुड़ रहे हैं, कुछ ही देर में उनसे बातचीत की शुरुआत करेंगे, लेकिन आज के ऑल इंपॉर्टेंट बिग स्टॉक्स अब डिस्कशन। बहुत रिजल्ट्स, बहुत खबरें, कहां ड्रिल डाउन करके पहुंचे, क्या क्या रखा है बिग स्टॉक्स में?
चार बिग स्टॉक्स हैं हमारे, वैसे तो ज़्यादा हो सकते थे लेकिन चार तक रिस्ट्रिक्ट रखता हूँ मैं नॉर्मली।
ओके, हाँ,
पहला तो ऑब्वियसली सबसे इंपॉर्टेंट kotak Mahindra bank. Kotak Mahindra bank के नंबर्स बम्पर है। मैं जैसे मैं कह रहा था ना, और कोई वर्ड नहीं आता है मेरे दिमाग में। मैं देख रहा था कहाँ कमी थी, कहीं कमी नहीं थी। आप चाहे डिपॉजिट ग्रोथ देखें 22 क्वार्टर हाई, लोन ग्रोथ देखें 24 क्वार्टर हाई, ग्रॉस एनपीए देखें 9 साल में सबसे कम 1.39% ग्रॉस एनपीए। क्या होता है 1.39%? Best in class. Net NPA आपका उससे भी बेटर। मतलब एचडीएफसी बैंक के इतने अच्छे नंबर्स नहीं होते जितने कोट, जितने kotak Mahindra Bank ने नंबर्स डिक्लेयर किए हैं। Net interest margin street expect कर रहा था कि गिरेंगे, 5.28% मार्जिन आए इनके वर्सेस 5.22%। पहले इंडस्ट्री में सबसे हाईएस्ट मार्जिन kotak के हैं, उसको भी इन्होंने इंप्रूव कर लिया, 5.28% पर लिया है उस एनवायरनमेंट में जहां बाकी बैंक स्ट्रगल कर रहे हैं मेंटेन करने पर भी, ठीक है। आ, आप आर ओ ए देखिए, आर ओ ई देखिए, एन आई आई देखिए, मुनाफा देखिए, सब बढ़े हैं। सी एल एस ए ने अपग्रेड कर दिया, टारगेट दिया 1920 का। लेकिन सी एल एस ए का एक मानना यह है कि जब rbi का बैन खत्म होगा तभी री रेटिंग होगी। अच्छा, अब देखिए बजाज फाइनेंस ने वो बैन पर कितनी जल्दी काम कर दिया।
Yes.
अब kotak ने भी अगर उतनी जल्दी काम कर दिया और अगर बैन जल्दी हट गया तो फिर बड़ी रेटिंग होगी। लेकिन आज दिक्कत यही है कि गैप अप टिकेगा या नहीं टिकेगा। इसके लिए kotak Mahindra Bank को मैं ग्रीन में लेकर चल रहा हूँ।